Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Top 4 Instant Personal Loan Applications के नाम जो की आपको बहुत ही कम documents में loan दे देते हैं और ये application काफी बड़े बड़े application है और आपको definitely loan दे देंगे अगर आपको loan चाहिए ये तो बहुत ही कम documents में इस वीडियो को पूरा आखरी तक देखना अगर आपको loan चाहिए चैनल पर नहीं हो चैनल को subscribe कर देना, पहले को प्रेस कर देना, वीडियो अच्छा लगए तो like करना, अपने दोस्तों के साथ share करना और guys, सबसे जरूरी बात loan लेने से पहले कुछ बातों का जरूर धियान रखिएगा, अगर आप loan का time to time repayment कर सकते हो, समय से loan का EMAI चुका सकते हो, तभी loan के लिए apply करना सही में कोई emergency होगा, आपको पैसो के जरूरत होगी, तभी loan के लिए apply करना, और कोई भी loan application आपको loan देने से पहले एक भी रुपय मांगता है processing fee fee fee, फिट security money के नाम पे तो बिल्कुल मत देना, बाकी अगर आपको मुझसे personally बात करनी है तो call book कराओ, instagram पे आपको पूरा मिल जागा, मतलब instagram पे आप मुझे message करोगे, मैं आपको बता दूँगा कैसे आपको call book कराना है, call book कराके आप मुझसे personally पूछ सकते हो, ठीक है, personally कोई भी अपना question पूछ सकते हो, आपको loan नहीं मिल रहा है, या फिर आप किसी loan application से loan लेके परिशान हो, तो आप call book करा सकते हो, तो मुझे instagram पे message करना, description में link है मेरे instagram का, मैं वहाँ पे आपको बता दूँगा कैसे आपको call book कराना है, और उसके ब बाकि ये चार loan application अभी मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा wait करो, बट उससे पहले तीन ऐसे applications हैं, जिनके link आपको मेरे इस वीडियो के description में मिल जाएंगे, पहला एग गुरोप पर एफर 100 रुपा देता है, दूसरा आपस्टक पर एफर 300 रुपा देता है, तीसरा है ICICIDirect.com पर एफर आपको देता है 100 रुपा से लेके 300 रुपा, अभी 2 सक, अभी 2 सक, अभी 2 सक, अभी 3 सक, अभी 100, इसमें offer चलता रहता है, तीनों application को आप मेरे इस वीडियो के description के देगे link चे download कर सकते हो, download करने के बाद आधार card pen का डालना, mobile number डालना, OTPI का डालना, bank details डालना, 5 आपका आधे घंटे में KYC complete होगा तीनों application का, उसके बाद से 24 से 48 घंटे में आपके ये तीनों application activate होगे, जैसे ही activate होगे, आप किसी को भी refer करने के लिए eligible हो जाओगे, फिर आप किसी को भी refer करना, जैसे आपने KYC किया, उस अगले बंदे या बंदी जिसको भी refer कीर होगे, इन तीनों में से कोई भी application, उनका भी KYC कराना, उसके बाद से जैसे ही उनका भी 24 से 48 घंटे में ये तीनों application activate होगा, आपका आपका referral का पैसा मिल जाएगा, सीधे पैसा अपने bank में transfer कर सकते हो, withdrawal कर सकते हो, ना एक रुपल लगाना है, ना एक रुपल लगवाना है, एक हा रिते हैं, mutual fund में कैसे पैसा लगाते हैं, अगर आपको इसका knowledge है, तो share market में पैसा लगाना, otherwise खाली इन तीनों application को आप refer करना, चलिया फटाफट से loan application का नाम में आपको बता देता हूं, दोस्तों, तो सबसे पहला जो हमारा loan application है, इसका नाम है, रुफी लो, कि यह है, this is र रहे नम का, तीन महीने से लेके 24 महीने तक का time देता है, आपको loan चुकाने के लिए, अब ये आप मुझे पताना, comment करना कि सही में 3 महीने से लेके 24 महीने तक का time देता है, क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं, 15 दिन का loan देता है, और कुछ लोग बोलते हैं, 62 दिन का loan देता है, तो भाई देखो मुझे ये 15 दिन का लोन दिया था ठीक है अभी भी मैं आगर आपको दिखाना चाहूँ वैसे मेरे पास है नहीं अभी मैं इसको अनिस्टॉल कर दिया हूँ बड़ मुझे 15 दिन का लोन दिया था 7000 रुपय के लिए बहुत पहले अभी लोग बोल रहे हैं कि सरीवासर दिन का लोन दिया लेकिन इसमें दिया 3 महीने से लेके 24 मेन तब का टाइम है तो कुछ कह नहीं सकते ठीक है भागी यहाँ पे आपको उमर 21 साल होना चाहिए और आपकी सेलरी 12,000 पर मंत होना चाहिए 12 से लेके 15,000 के बीच में तो अगर आपकी सेलरी है नहीं यह formality के लिए लिखा गया है अधार काड़ पन काड़ से आपको लोन देगा कोई बैंकिस सेट्मेंट नहीं कोई इंटरनेट बैंकिंग आपको यहाँ पर देने की जरूरत नहीं है जिससे यह पता लगा सके कि आपकी सेलरी कितनी है कितनी नहीं है कि अप्लिकेशन है अर्ली सेलरी आपको पता होगा बहुत पहले मैं विडियो बनाया था कि अर्ली सेलरी अप्लिकेशन मुझे नब्बे अजार का लोन दिया था लेकिन मैं उसको लिया नहीं था मेरा अप्रूबल आया था फिर बाद में रेजक्ट भी हो गया जब मैं कुस जिन तक उस application से मतलब इस application से loan नहीं लिया तो अब गाइस यह application में एक funda है एक दिमाग है जो कि मुझे ऐसा लगता है कि यह दिमाग लगाने से आपको अच्छा loan मिल सकता है आपके bank में जो number registered है जो आपके bank में number registered है उसी number से आप कोई भी loan application से loan लेने का try किया करिए उससे क्या होगा इनको पता नहीं किस तरीके से पता लगता होगा यार मुझे तो ऐसा रगता है कि आपके bank का transaction कैसा है उसी number से और फिर ही आपको उस हिसाब से loan offer करते हैं और आपका civil देखके loan offer करते हैं जितने भी loan application वाले हैं क्योंकि मेरा transaction बहुत अच्छा रहता है bank का तो मैं वही नंबर डाला था और ना bank statement दिया ना कोई salary slip दिया ना कोई internet banking दिया और मुझे early salary application जो है नब्य हजार का limit so कर दिया और वो पैसा सिर्फ मुझे bank account डालके अपने bank में लाना था लेगिन मैं लिया नहीं ठीक है तो early salary काफी बढ़िया application है ठीक अगर आपके bank में जो number registered है वही नंबर आप डालते हो OTP आता है login उगरे करते हो जैसे आप normally loan application में करते हो तो यहां से आपको अच्छा कासा loan मिल जाएगा तो यह कुछ छोटी छोटी चीजे हैं जो कि आपको loan लेते समय ध्यान देना रगता है कि आपके bank में जो number registered है उसी से मतलब loan के लिए apply करो जो आधार card से registered है उसी से loan के लिए apply करो क्योंकि आजकल सब कुछ जुड़ा हुआ है ना bank में आधार pen आपका number सब कुछ link है तो एक number से सब यह पता लगा लेते हैं कि कहां क्या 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 कुछ है सब कुछ मुझे ऐसा लगता है कि यह पता लगा लेते हैं तो वही चीज़े हैं अब बाकी यहां पे देख लो यहां पर देख लो तीन महीने से लेकर 24 महीने तक का टाइम मिल जागा लोन चुकाने के लिए 100% डिजिटल है आधार card pen card और bank statement यहां पर आपको देना पड़ेगा ठीक है यह हमारा second application था चलो third application के मतलब बारे में मैं आपको बताता हूं भाई देखो मैं लिख के लाया हूं ठीक है मतलब मैं लिख लिया हूं हर एक चीज क्योंकि इतना यार नहीं रहता है ना थाड़ application है हमारा नीरा थीक है नीरा पांच जार से लेके एक लाग रुपा तक का आपको लोन देगा चौबिस परसेंट से लेके चप्टिस परसेंट पर आनम का इंट्रेस्ट रेट रहेगा तो आपको लोन मिल जाएगा नीरा अप्लिकेशन से आप नीरा से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो इसमें भी आधार काड पैन काड लगेगा सेलफी लगेगा और बहुत लगेगा तो एक बैंक स्टेट्मेंट लगेगा आपको लोन मिल जाएगा तो आगर आपको लोन च पर लोन देने का दावा करता है 20 लाख रुपय तक का 20 लाख रुपय तक का मतलब इस टार्टिंग में आपको कम देगा 10 20 30 40 पचा जार ऐसा ही देगा लेकिन जैसे ऐसे आप लोन चुकाते जाओंगे आपको अच्छा खासा लोन देगा और यह सिर्फ लिखा नहीं है लोगो और यह आपको यहाँ पर अगर इस से आप लोन लेते हो तो इसका इंट्रेस्ट रेट है 9% से लेके 45% पर एनम का बहुत ज़्यादा नहीं है बहुत कम भी नहीं है ठीक है एवरेज है यहाँ पे गाईज 6 महीने से लेके 72 महीने तक का टाइम आपको मिल जागा लोन चुका अच्छाका सा मिल जाएगा अब यh 4K 4 participating Morning के लोन करके चेक कर लेंगे अगर आपके लोन देते हैं तो आप ले सकते हो मुतलब अप्लाई करना करना अपके देते होंगे तो देई-टींगे आपको सीवील स्कोर अगर आपका कम रहेागा ना तो कोई ए अप्लेकैशन जल्दी लोन नहीं देता है लिदिलिकेशन है बहुत आरे एक प्लीकेशन बहुत ही है जिसन के बूर्न को Description के लिइंगे patch rapid षरब्ध कर सकते हैं त्यूर्वेलों के लिए पठ्सक्राइब खुरब डाउनलोड करो लोन के लिए अपलाई करो ठीक है इसमें आपको करना कुछ भी नहीं है इसमें दो तरहीं कि आपको लोन मिल जाएंगे एक कैस लोन एक लेवल अपलोन अगर आप कैस लोन लोगे तो हो सकता है वहां पर आपको बैंक की स्टेट्मेंट देना पड़े क्योंकि अपको स्टार्टिंग में जादा ऊफर करता है هई अबसे बैंक की आपको बता दूँ वर्ना आप बात में बोलो घे कि आपके बैंक कर्क्रण के का बैंक करणे और यूब करना और अगर आपके बैंक अप्लोन जिसको बोलते हैं वो ले सकते हो सिर्फ अपने आधार काट पैन काट से हाला कि स्टार्टिंग में आपको लेवल करते जाओगे आपका लेवल बढ़ता जाएगा टोटल ही यारह लेवल होते हैं जैसे यह आप गिरूए अपको लोन लेने की ठीक है लोन लेने का कोई भी आपको जरुबत नहीं पड़ेगा ठीक है तो जैसे आज की विडियो में आई होग गय करना चैनल को सब्सक्राइब करना बैल एकों को प्रेस करना चलिए मिलते हैं किसे और नेक्ट विडियो में तब तक लिए जैहिं